साल 1773 अगस्त महीने की 30 तारीख थी। Maratha साम्राज्य को नया Peshwa मिले सिर्फ 10 महीने हुए थे और नए Peshwa की उम्र भी मात्र 18 साल थी। रोज की तरह उस दिन भी Peshwa तड़के सुबह उठे और 108 सीढ़ियां चढ़कर ऊंची पहाड़ी पर बने पार्वती मंदिर में पूजा करने पहुंचे। मंदिर से लौटते हुए उनके मामा सरदार रास्ते का घर पड़ता था, सो Peshwa Narayan Rao वहां रुके और जागीर और तनख्वाह आदि का हिसाब किताब करने लगे। इसी बीच Peshwa को भूख लगाई तो उन्होंने मामा से ये कहते हुए विदा ली कि अब दोपहर के भोजन के बाद बाकी मसले हल करेंगे। इसके बाद Peshwa Narayan Rao Shaniwarwada चले गए। वहां दिन का भोजन किया और फिर थोड़ी देर आराम करने वास्ते लेट गए। Shaniwarwada में उस रोज कुछ और ही खेल चल रहा था। नींद में डूबे Peshwa को अपने शयन कक्ष के बाहर कुछ शोर सुनाई दिया। उन्होंने सेवक को बुलाकर कारण पूछा तो पता चला कि सुमेर सिंह गर्दी अपने कुछ लोगों के साथ Shaniwarwada में घुस गया है। ये जानकर Narayan Rao पार्वती बाई के पास पहुंचे। पार्वती बाई ने Narayan Rao से छिप जाने को कहा। तब Narayan Rao देवघर की ओर भागे। वहां उनके चाचा Raghunath Rao पूजा कर रहे थे। Narayan Rao ने उनसे आसरा मांगा, बोले जान बचा लो चाचा। Narayan Rao को नहीं मालूम था कि ये सब Raghunath Rao के इशारे पर ही हो रहा था। इससे पहले कि Peshwa को यह समझ आता तभी वहां सुमेर सिंह गर्दिया पहुंचा और उसने Narayan Rao की हत्या कर दी। Maratha साम्राज्य में इससे पहले भी षड्यंत्र रचे गए थे, पेशवाओं की हत्या हुई थी, लेकिन Maratha साम्राज्य के केंद्र Shaniwarwada में हुई यह हत्या किसी अपने नहीं करवाई थी। यहां से घटनाक्रम ने वो मोड़ लिया कि बात Maratha साम्राज्य के खात्मे पर जाकर रुकी। नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं Tarikh, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 2 मार्च है और आज की तारीख का संबंध है Maratha साम्राज्य से।
Brought to you by KuKu FM. Download the app now.
शुरू करने से पहले आपको बता दें कि Tareekh के इस एपिसोड के पार्टनर हैं KuKu Fm. जैसे हम आपको इतिहास की कहानियां और किस्से सुनाते हैं, उसी तरह KuKu Fm भी आपको देश, दुनिया, साहित्य, समाज, दर्शन, विज्ञान जैसी कई कैटेगरीज में ऑडियो बुक्स सुनाता है। ऑडियो बुक से फ़ायदा यह है कि आप दूसरे काम करते हुए भी अपनी मनपसंद किताबें सुन सकते हैं। KuKu Fm लाया है एक खास ऑफर भी, जिसके तहत KuKu Fm के Premium सब्सक्रिप्शन पर आप 50% की छूट पा सकते हैं। ऑफर का लाभ कैसे मिलेगा? बस Premium सब्सक्रिप्शन लेते वक्त एक छोटा सा कोड आपको डालना है। कोड है LT50। Panipat की लड़ाई में मराठों की हार हुई। इस हार से Peshwa बालाजी राव को इतना गहरा धक्का पहुंचा कि वह अवसाद में चले गए। इसी हालत में 23 जून 1761 को उनकी मृत्यु हो गई और इसके बाद Maratha साम्राज्य की बागडोर उनके बेटे Madhav Rao ने संभाली। Madhav Rao की उम्र तब सिर्फ 16 साल थी, इसीलिए बालाजी राव के भाई Raghunath Rao को उनका संरक्षक बनाया गया।
शुरुआत में तो सब कुछ सही रहा, लेकिन फिर चाचा भतीजे में अनबन शुरू हो गई। Raghunath Rao एक अच्छे सेनापति थे, लेकिन खुद को पेशवाई का असल हकदार भी मानते थे। धीरे धीरे Madhav Rao ने अपनी कोशिशों से Maratha साम्राज्य को दोबारा पहले वाली प्रतिष्ठा पर पहुंचा दिया, लेकिन फिर Raghunath Rao और Peshwa के बीच युद्ध नीति को मतभेद उपज गए। उसको लेकर के Raghunath Rao ने Peshwa की इच्छा के विपरीत काम करना शुरू कर दिया। Peshwa ने Raghunath Rao से शांति साधने की कोशिश की, लेकिन ये इनके इन प्रकारेण Raghunath Rao Peshwa को गद्दी से हटाने की कोशिश करते ही रहे। अंत में Peshwa Madhav Rao और Raghunath Rao के बीच एक युद्ध हुआ, जिसमें Raghunath Rao की हार हुई। 10 जून सत्रह सौ अड़सठ के रोज Raghunath Rao को कैद कर लिया गया। अब ये Raghunath Rao रिश्ते में Peshwa के चाचा लगते थे, इसलिए कोई कड़ी सजा न देते हुए उन्हें Shaniwarwada में नजरबंद करवा दिया। अदरवाइज जो ट्रेचरी है, ट्रीजन है, इसमें कैपिटल पनिशमेंट थी तब भी। इसके बाद Peshwa Madhav Rao ने Maratha सरदारों को एक किया और एक बार फिर से दिल्ली को Maratha साम्राज्य के अधीन कर लिया। अपने कार्यकाल में Peshwa Madhav Rao अति लोकप्रिय हुए। 1770 में Peshwa को क्षय रोग ने पकड़ लिया और वो बिस्तर से लग गए। अपनी मृत्यु निकट देख Peshwa Madhav Rao ने Raghunath Rao से रिश्ते सुधारने की सोची और उनको रिहा भी किया। इसके बाद उन्होंने पूरे परिवार के सामने Raghunath Rao को शपथ दिलाई कि वो परिवार की रक्षा करेंगे और Peshwa के छोटे भाई Narayan Rao का साथ भी देंगे। इसके ठीक दो साल बाद Peshwa Madhav Rao की मृत्यु हुई और उनके छोटे भाई Narayan Rao को Peshwa की गद्दी पर बैठा दिया गया। अब वो Peshwa हो गए। इधर Narayan Rao Peshwa बने, उधर Raghunath Rao ने दोबारा अपनी चालें चलनी शुरू कर दी। मजबूरी में Peshwa Narayan Rao ने Raghunath Rao को दोबारा Shaniwarwada में हाउस अरेस्ट करवाया। इससे Raghunath Rao इतने खफा हुए कि किसी भी कीमत पर Narayan Rao से बदला लेने को तैयार हो गए। मौका देखकर Raghunath Rao ने सुमेर सिंह गर्दी से हाथ मिलाया। गर्दी Peshwa के गार्ड समूह का एक लीडर हुआ करता था। Raghunath Rao ने उसे 10 लाख रुपए और 3 किलो की सूबेदारी देने का वादा कर दिया। यहां से कहानी में एक फोर्क आता है। एक जिक्र ये आता है कि Raghunath Rao ने ही Narayan Rao को मरवाया था, लेकिन एक दूसरा कथानक भी है जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। इस कथानक के अनुसार Raghunath Rao ने जब सुमेर सिंह गर्दी से हाथ मिलाया तो एक पन्ने पर उसके लिए संदेश भिजवाया, जिस पर बाकी डिटेल्स के साथ अंत में लिखा था याला धरावा, यानी इनको पकड़िए। ये पन्ना Raghunath Rao ने अपनी पत्नी आनंदीबाई को दिया। इस लेजेंड के अनुसार आनंदीबाई अपने पति को Peshwa ना बनाए जाने से और भी खफा थी। वो किसी भी तरह Raghunath Rao को Peshwa बनते देखना चाहती थी। उन्हें लगा कि जब तक पेशवाई का वारिस जिंदा है तब तक उनके पति के पास पेशवाई नहीं आएगी। आनंदीबाई ने Raghunath Rao को दिए पन्ने को बदलकर उसमें याला मारावा यानी इनको मार दो, इसको मार दो, ऐसा लिख दिया। यही संदेश गर्दी के पास पहुंचा और वो खेल खत्म करने के इरादे से Shaniwarwada पहुंच गया। वहां Narayan Rao जान बचाने के लिए Raghunath Rao के पास पहुंचे और उनसे मदद मांगी, लेकिन Raghunath Rao वहीं खड़े रहे। उनके हिसाब से गर्दी सिर्फ Peshwa को गिरफ्तार करने वाला था।
Raghunath Rao ने सोचा कि Narayan Rao बेवजह नाटक कर रहे हैं। तभी सुमेर गर्दी पीछा करते हुए वहां पहुंचा और उसने Peshwa Narayan Rao की गर्दन पर कटार रख दी। अब Raghunath Rao को समझ में आया कि मामला सीरियस है। उन्होंने सुमेर से रोकने को कहा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। सुमेर के लिए हत्या या हमला दोनों एक ही बात थी। दोनों केसेस में उसे मृत्युदंड ही मिलना था, इसलिए उसने Raghunath Rao की एक न सुनी और 18 साल के Peshwa की हत्या कर डाली। जैसे ही ये बात बाहर आई, पूरे Maratha साम्राज्य में शोक और सन्नाटे की लहर दौड़ गई। Raghunath Rao ने तुरंत पेशवाई पर दावा ठोंका, लेकिन Maratha सरदारों ने उनका साथ देने से इनकार भी किया। कुछ लोगों की मदद से Raghunath Rao ने खुद को Peshwa तो घोषित कर लिया, लेकिन तब तक नाना फडणवीस ने 12 लोगों को मिलाकर बारभई संसद का गठन कर लिया था। ये संसद Raghunath Rao को उनके किए की सजा देने के लिए बनाई गई थी। उन्होंने Raghunath Rao के खिलाफ विद्रोह करते हुए उनसे युद्ध किया। युद्ध में Raghunath Rao की हार हुई और वो सूरत की ओर निकल गए। Raghunath Rao के गद्दी खाली करने के बाद पूना में एक और बड़ा सवाल खड़ा हुआ, वो ये कि अब Peshwa का वारिस कौन बनेगा। Narayan Rao की पत्नी गंगाबाई तब गर्भवती थीं। अप्रैल 1774 में उन्होंने एक बालक को जन्म दिया जिसका नाम Madhav Rao द्वितीय रखा गया और नाना फडणवीस ने उसे Peshwa की गद्दी पर बिठाकर राजकाज का काम खुद संभाला। Maratha साम्राज्य पर संकट आया तो उनके दुश्मनों को इसमें अपने लिए मौका दिख गया। बम्बई ब्रिटिश काउंसिल तब बम्बई के पोर्ट का इस्तेमाल British East India Company के व्यापार के लिए कर रही थी। मराठाओं की फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी से नजदीकी देखते हुए वो भी मौके की तलाश में थे। उन्होंने मोहरा बनाया Raghunath Rao को। Raghunath Rao खुद भी किसी साझेदार की तलाश में थे, पुराना प्लान चल ही रहा है अभी तक, ताकि पेशवाई वो दोबारा हासिल कर सकें। उन्होंने British East India Company से मदद मांगी, जिसके बाद आज ही के दिन यानी 2 मार्च 1775 के रोज Raghunath Rao सूरत पहुंचे, सूरत गुजरात वाला। अगले 4 दिनों तक दोनों तरफ से कोशिश हुई कि संधि में ज्यादा फायदा उन्हें मिले। ब्रिटिश के आसपास बड़ी जागीर हासिल करने की फिराक में थे। अंत में Raghunath Rao बंबई के पास सालसे द्वीप और वसई की जागीर अंग्रेजों को देने के लिए राजी हो गए और बदले में तय हुआ कि British East India Company Raghunath Rao को Peshwa बनाने में मदद करेगी। इस संधि को सूरत की संधि के नाम से जाना जाता है। संधि की शर्तें मानने के बाद Raghunath Rao ने ब्रिटिश ट्रूप से पुणे पर मार्च करने को कहा। 15 मार्च 1775 को कर्नल कीटिंग के नेतृत्व में ब्रिटिश ट्रूप्स सूरत से पूना की ओर रवाना हुए, लेकिन सिर्फ 3 दिन बाद यानी 18 मार्च को हरिपंत फड़के ने उन्हें बीच में ही रोक लिया। इस जंग में ब्रिटिश ट्रूप्स की जबरदस्त हार हुई और उन्हें फिर वापस भी लौटना पड़ा। उधर कलकत्ता में मौजूद ब्रिटिश काउंसिल को इस हार की खबर लगी तो गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स बहुत नाराज हुए। उन्होंने बंबई काउंसिल को हड़काते हुए निर्देश दिया कि पूना पर हाथ डालना अभी जोखिम भरा है। इसके बाद कलकत्ता काउंसिल ने सूरत की संधि को रद्द भी कर दिया। Raghunath Rao को लगा कि अब न खुदा मिलेगा ना विसाले सनम। उन्होंने British East India Company से दोबारा मदद मांगने की कोशिश की, लेकिन काउंसिल ने उन्हें सिर्फ कुछ पेंशन का आश्वासन देकर वापस लौट जाने को कहा।
पुणे में बारहवीं संसद ने Raghunath Rao के आने की अच्छी तैयारी कर रखी थी। Raghunath Rao को उनकी गैर मौजूदगी में ही फांसी की सजा भी सुना दी गई थी। इसे देखते हुए Raghunath Rao ने सूरत से बाहर जाने से इनकार कर दिया। अगले साल यानी 1776 में Raghunath Rao ने पुर्तगालियों से संधि की कोशिश की, लेकिन वहां से भी कोई मदद खास उनको मिली नहीं। अगले कुछ साल British East India Company की पेंशन पर जीते हुए साल सत्रह सौ तिरासी में Raghunath Rao की मृत्यु हुई। उधर सूरत की संधि को रद्द करने के बाद कलकत्ता काउंसिल ने कर्नल उपटन को पुणे भेजा। दोनों पक्ष संधि के लिए राजी हुए। मार्च सत्रह सौ छिहत्तर में Maratha साम्राज्य और British East India Company के बीच पुरंदर की संधि हुई, जिसके तहत तय हुआ कि Maratha French East India Company से डील नहीं करेंगे और बदले में ब्रिटिश सवाई माधवराव को नए Peshwa के रूप में एक्सेप्ट कर लेंगे। एक साल बाद ही पुरंदर की संधि भी लेकिन टूट गई। नाना फडणवीस ने फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार की इजाजत दी और इसी के साथ प्रथम Anglo Maratha War की शुरुआत हुई। इस युद्ध के बारे में आपको तारीख के आगे की किसी किस्त में बताएंगे। आज के लिए इतना ही। तारीख के इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी कमल ने और कैमरे पर इसे रिकॉर्ड किया था हमारे दोस्त जतिन ने। देखते रहिए The Lallantop.